हमारा टॉपिक है law of reflection on the basisof wave theory. Wave theory के अंदर हाइजेन प्रिंसिपल का यूज़ करके दो टॉपिक आपके पूछे जाते हैं यूजिंग हाइजेन कंस्ट्रक्शन। एक तो लॉ ऑफ reflection को प्रूव करना, एक लॉ ऑफ refraction को प्रूव करना। आइए सबसे पहले करते हैं law of reflection using Huygens construction. Show how a plane wave is reflected from a surface, hence verify law of reflection. इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है, या फिर deduce the law of reflection using Huygens principle, इस तरह पूछा जाता है। तो टॉपिक हमारा reflection of plane wave front using Huygens principle. इसका जो डायग्राम है उसको बनाने का तरीके इसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। ध्यान से अगर करेंगे तो बड़े इजी वे में मैं आपको समझाता हूँ किस तरह इस डायग्राम को हम इजीली बना सकते हैं। सबसे पहले क्या करना है, देखिए ये मान लीजिए आपके यहाँ पे ये हो गया मिरर, ये मिरर है, ये इसकी पॉली सरफेस हो गई। मान इसका नाम है M one M M dash मान लेते हैं। एम एम डैश क्या है आपका, ये मिरर है और रिफ्लेक्टिंग सरफेस इधर है आपकी। अब इसके बाद क्या करना है आपको, सबसे पहले नॉर्मल ड्रा कर लेना है। मान लो मैं यहाँ पे एक नॉर्मल लेता हूँ, ये नॉर्मल मैंने यहाँ पे, ये नॉर्मल मैंने ड्रा कर लिया है, ये नॉर्मल है। इसके बाद क्या करना है, अपनी कंपास लेनी है। अगर ध्यान से देखें बड़ा इजीली तरीका है। ये कंपास लीजिए, ये कंपास को रखिएगा, आपको पता है लाइन कोइंसिडेंट ऐसे करते हैं। इसके बाद बिल्कुल इजी साफ क्लीन डायग्राम बनेगा आपका। आपको 70 का एंगल बना लेना है, बिल्कुल इजीली भी बताओ, ये 70 का एंगल बना लीजिए ये वाला। इसको जब मिलाएंगे मान लीजिए आपकी यहाँ से, और ये देखो लाइन कितनी लेनी है, 1 2 3 4 5 6 तक ले लीजिए आप। ये आपका यहाँ पे जो है ये इंसिडेंट, ये हो गया आपका वेव फ्रंट, और ये एंगल 70 पे बना लेना है। अब यहाँ पे जब आप देखेंगे तो आपका जो, अब क्या करना है आपको, ये जो एंगल है दिखाना नहीं, 70 पे एंगल है यहाँ पे। अब यहाँ से आप जो इंसिडेंट वेव फ्रंट दिखाएंगे, आपकी जो रेज आएगी वो किस तरह आएगी, मान लीजिए यहाँ पे आपका ये, आ, 90 पे होती है। वैसे देखिए बिल्कुल यहाँ से अगर आप देखेंगे ये बिल्कुल 90 पे होती है। अगर आप चाहे तो इसको पूरी पूरी इस तरह दिखा सकते हैं, ये आपका इस तरह से। तो रेज कैसे आएगी ये आपकी, ये वेव आपकी जो वेव फ्रंट है इस तरह इंसिडेंट होगा। ऐसी मान लो आपका देखो 1 2 3, यहाँ पे तीन तीन के लेंगे आप, बिल्कुल सेम ऐसे आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे भी 3 है, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल सेम इसी तरह से आपका ये आपकी इस तरह से तीन दिखा रहा हूँ मैं आपको। ये आपका फर्स्ट वन टू थ्री यहाँ पे, ये सेकंड बिल्कुल पैरेलल दिखाएंगे। ये हो गया आपकी लाइट वेव फ्रंट इंसिडेंट हो गया है। तो ये आपका इस तरह से ये आपका ए बी वेव फ्रंट है डायग्राम का। अब क्या करना है, बिल्कुल जहाँ पे ये लाइट यहाँ पे यहाँ पे इंसिडेंट हुआ, देखिए आपको यहाँ पे क्या बना लेना है, एक नॉर्मल बना लेना है। मान लो मैं यहाँ पे एक नॉर्मल ये बना लेता हूँ, ये बिल्कुल देखिए नॉर्मल कैसे बनाओगे, बिल्कुल यहाँ पे नाइन्टी के एंगल ये पॉइंट है आपका। तो मान लो सेकंड नॉर्मल यहाँ पे इसका इधर ले लेते हैं और यहाँ पे देखिए वही सेम काम करना है। यहाँ पे आपने सेवेंटी का एंगल बनाया था, यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे भी सेवेंटी का, आप इधर देखेंगे तो इधर बनाया आपने दाई तरफ। अब यहाँ पे क्या करना है, आपको बनाना है बाई तरफ, बाई तरफ। तो बाई तरफ बनाएंगे तो देखिए यहाँ पे भी आपको सेवेंटी का एंगल बनाया, सेवेंटी का एंगल यहाँ पे हो गया आपका जो है। इसको मैं दिखा देता हूँ, मान लो आपका रेड से दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे बिल्कुल सेम वही लेना है। भाई हमने लाइन कितनी ली है, one two three four five six लेनी। एग्जाम में आपको ऐसी सीट मिलेगी। तो ये मैंने यहाँ पे ले लिया, यहाँ से आपकी वन टू थ्री फोर यानी बिल्कुल सेम आपको ये वाला आ गया। तो ये जो है अब यहाँ पे देखेंगे ये आपका ए बी, मैं नाम देता हूँ, ये क्या है ए बी, ये इंसिडेंट वेव फ्रंट था। और ये जो आपका हमें सिद्ध करना है कि ये जो आपका इधर वाला है ये C D reflected wave front है। अब बिल्कुल सेम दिखाएं, जैसे मान ये रेज आई फर्स्ट आई, तो सेकंड मान लो आपकी इस तरह से आएगी, ये मान लो मैं यहाँ पे दिखाऊंगा, यहाँ टकराएगी, बिल्कुल इसको बढ़ा दीजिए यहाँ पे, ये इस तरह आपका यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद क्या ये आपकी रिफ्लेक्टिंग सरफेस, तो ये सी डी क्या आपका, तो यहाँ से क्या करेंगे, अब आपकी जो रिफ्लेक्ट होगी ये रेज कहाँ जाएगी, मान लो इसको मैं रेड से दिखा देता हूँ, या आप दूसरा कलर यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको तो पेपर के अंदर आपको पेंसिल से बनाइएगा, मैं आपको विजिबिलिटी के लिए दिखा रहा हूँ आपको। ये देखिए मालूम ब्लैक से दिखा देता हूँ, ये देखिए आपका ये वाला यहाँ टकराएगी आपकी ये वाली फर्स्ट, और ये वाली क्या है बिल्कुल सेम इसी तरह इसको आगे बढ़ाएंगे, क्योंकि ये क्या है आपका रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट है, तो कहाँ जाएगी इस तरह आपकी ये जाएगी बाहर। ऐसे फिर ये वाली जो आपकी है बिल्कुल पैरेलल दिखाएंगे, यहाँ जैसे मैं अभी बताया तीन थे, आप यहाँ लेके तीन पे दिखा सकते हैं। ये देखो वन टू थ्री, जैसे वहाँ पे तीन लिया था आपने, तो ये वाला यहाँ पे ये आपका इस तरह से, और थर्ड क्या है आपका ये वाला इसके पैरेलल।
यहाँ से ये थर्ड हो गया। तो ये जो आपका है इधर दिखाया, ये कौन सा है, ये रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट है। ये डायग्राम में सबको दिखा देना है। ये आपका इंसिडेंट वेव फ्रंट, ये रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट हो गया है। ये यहाँ पे आपका ये नॉर्मल लिया था, ये आपका क्या था, ये नॉर्मल था फर्स्ट वाला मान लो, ये सेकंड यहाँ पे नॉर्मल लिया है। तो ये जो एंगल होगा आपका, ये जो एंगल है ये वाला, अब इंसिडेंट क्या होता है हमारा, ये आई हो गया, इंसिडेंट एंगल है। और इधर कौन सा, ये वाला जो एंगल कौन सा होगा, ये रिफ्लेक्टेड एंगल है, आर है। तो जितना ये आपका यहाँ पे था, हमें क्या दिखाना है, ये जो आपका है इधर वाला ये दिखाएंगे, ये वाला जो एंगल यहाँ पे दिखाऊँ, ये आपका ये वाला, तो ये एंगल क्या है आपका, ये आई है। अगर ये यहाँ पे आई है तो ये भी कितना आपका, ये आई एंगल है, ये आई है। इसी तरह इधर जो है आपका ये वाला जो यहाँ पे ये कंप्लीट, ये यहाँ से लेके यहाँ तक, ये जो दिखाया यहाँ तक, यहाँ पे ये था आई, और ये कितना होगा आपका, ये आपका आर है, ये क्या है, आर है। बस हमें क्या है, ये डायग्राम आपको लेना था, इसकी ले आप लेबलिंग करेंगे तो देखिए ये आपका ये ए बी, इस पॉइंट का नाम ले लिया ई, ये क्या होगा, ये एफ, ये आपका हो गया जी, ठीक है। और ये आपका इंसिडेंट दिखाया इधर इस तरह से, और ये आपका रिफ्लेक्टेड है वह इधर। ये डायग्राम तैयार है आपका। ये डायग्राम के बेस पे क्या हमको लॉ ऑफ reflection को प्रूव करना है। ये डायग्राम आपने बना लिया, तो देखिए अब मैंने यहाँ पे नीचे लिखा भी है आपका, देखिए यहाँ पे क्या है, एम एम डैश क्या है, एम एम डैश यहाँ पे आपका रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, मिरर है। ए बी क्या इंसिडेंट प्लेन वेव फ्रंट है, सी डी क्या है, reflected plane wave front, I क्या इंसिडेंट एंगल है विद नॉर्मल है, आर क्या रिफ्लेक्टिव एंगल विद नॉर्मल है, और सी क्या स्पीड ऑफ लाइट है। इस डायग्राम का यूज़ करके हमें क्या प्रूव करना है, हमें लॉ ऑफ reflection को प्रूव करना है। आइए कैसे करते हैं, तो देखिए फर्स्ट क्या लिखा है हमने, the wave front advances B to C at to reach point C in time T. हमारा जो यहाँ से देखेंगे, यहाँ से जो आपका ये वेव फ्रंट है, प्लेन, ये भी प्लेन वेव फ्रंट ये भी है, यहाँ पे जो बी होगा ये एडवांसेज होगा कहाँ पे, पॉइंट सी पे, कितने टाइम है, टी में। तो हमें पता है डिस्टेंस क्या होता है, आपको डिस्टेंस पता है, बी सी कितना होगा यहाँ पे, ये आपका बी सी आ गया, बी सी कितना होगा, ये होता है वेलोसिटी इंटू में टाइम होता है, सी क्या है, वेलोसिटी है, और टाइम कितना है, टी है। तो ये आपका फर्स्ट आ गई, ये आपकी फर्स्ट इक्वेशन।
अब इसके बाद क्या है, जो वेव फ्रंट है, wave front from wave front advance A to reach at point D in time. भाई आपका यहाँ से ए पे डी पे जाने पे जो ये एडवांस हुआ, इसमें कितना लगेगा आपका, ये आपका ए डी निकालना है, बिल्कुल सेम लगेगा क्योंकि आपका मीडियम क्या सेम है, विदाउट चेंजिंग मीडियम है, तो कितना हो गया ए बी सी इन टू में टी आ गया। तो हमारी ये मान लो सेकंड इक्वेशन है। डिवाइड वन बाई टू, भाई सिंपल क्या कर लो, डिवाइड वन बाई टू, तो आपका क्या आ जाएगा भाई, आपका आ गया बी सी बाई में A D, B C by A D दोनों सेम है भाई, C T by C T by C T, भाई आपका कटेगा सेम है तो कितना आ जाएगा, ये बराबर में आ गया आपका, ये वन आ गया। तो यहाँ से आपका क्या मिला आपको, ये मिल गया, यानी बी सी बटे A D C T by C T आ गया वन हो गया है। अब इसी पार्ट को अगर आप मान इसके बाद का पार्ट करता हूँ, अगर मैं दिखाऊँ आपको, अब क्या लेना है आपको, यहाँ पे मैं यहाँ दिखा देता हूँ, देखिए अब आपका ट्रायंगल लेना है। ट्रायंगल देखिए, इस ट्रायंगल के अंदर देखेंगे, ट्रायंगल जो आपका ए बी सी ट्रायंगल है, वो ट्रायंगल जो आपका है राइट एंगल ट्रायंगल है ए बी सी, इसके अंदर ये इंसिडेंट एंगल है, तो इंसिडेंट एंगल साइन आई निकालता हूँ। देखिए भाई आप क्या करेंगे, triangle right angle triangle, right angle है आपका, क्योंकि ये जो प्लेन वेव फ्रंट है नॉर्मली इंसिडेंट है, right angle triangle A B C, in right angle triangle A B C के अंदर आप लेंगे तो देखिए क्या होगा, हमें क्या निकालना, साइन आई निकालना। साइन आई क्या होगा, ये एंगल है तो ये परपेंडिकुलर बटे में हाइपोटेन्यूज होता है, तो परपेंडिकुलर क्या है भैया आपका, देखेंगे साइन आई, तो साइन जो आपका आई है ये कितना हो गया आपका, साइन आई आ गया आपका बी सी बटे में ए सी। सिमिलरली अगर हमें निकालेंगे in right angle triangle, similarly in right angle triangle second कौन सा देखिए, आपको लेना कौन सा, ये वाला ट्रायंगल लेना है आपका, ये A D C, A D C, क्योंकि इसके अंदर ये आर है, तो आपका ट्रायंगल हो गया ए डी सी। जैसे यहाँ पे आपने निकाला बी सी यहाँ से आ गया, तो अब क्या ए डी, तो अगर आप देखेंगे तो इसके अंदर देखिए क्या है, तो ये आर एंगल है, तो इसके सेम ये क्या परपेंडिकुलर है और ये हाइपोटेन्यूज सेम है, तो आपका यहाँ से साइन आर निकाल लेंगे, साइन आर, जो साइन आर आएगा वो कितना हो गया आपका, ये हो गया ए डी बाई में ए सी। ये आपका मान इसका हम, ये आपकी थी, ये थर्ड है, ये फोर्थ है। आप डिवाइड करेंगे, डिवाइड थर्ड बाई फोर, क्या मिलेगा आपको, यहाँ से मिलेगा देखिए आपका साइन आई बटे साइन आर, साइन साइन ये आपका आई था और ये क्या आपका आर, किसके बराबर आ गया, सेम आ गया। देखो डिवाइड करेंगे ए सी से ए सी कट जाएगा, ए सी से ए सी कट गया, बचेगा आपका बी सी बटे में ए डी, बी सी बटे में ए डी। तो यहाँ से अगर देखिए आप तो आपके सामने क्या है भाई, एक तो आपकी यहाँ से आया है भाई, अगर आप देखेंगे ये वाला जो है हमें बस ये तो पकड़ना है भाई। फर्स्ट आपने क्या लिया ये वाला, क्योंकि हमें पता है जो आपकी वेलोसिटी ऑफ लाइट सी है और टाइम टी में जो डिस्टेंस होता है वो क्या होता है सी टी, और सेकंड वाला यहाँ से आ गया। तो अगर मैं इनको दोनों को कंपैरिजन कर दूंगा तो मेरा सोल्यूशन मुझे भी मिल जाएगा जो हमें प्रूव करना है हाइजेंस प्रिंसिपल का यूज़ करके। तो अगर ये आपकी इक्वेशन क्या अगर मान लो भाई आपका इन दोनों कंपैरिजन करो, मान लो इक्वेशन ये फाइव है और इसको हम मान लिए जो आपकी इक्वेशन थी दोनों का कंपैरिजन करूँगा, दोनों का आपका मान लिया आपकी क्या थी वन बाई टू था, ये थ्री लिया है, तो आप इसको मान लेते हैं सेम, हम दोनों का कंपैरिजन करते हैं, इन दोनों का कंपैरिजन करें फ्रॉम, मान लीजिए इसको मैं लेता हूँ ए ले लेता हूँ, मान लो सी आपको ये नाम और दे दीजिए, अगर मैंने वन टू लिया आप ये बदल सकते हैं, एक दो, इसको मान लो मैं तीन ले लेता हूँ, तो इसको क्या अगर मान लिया मैं लेता हूँ चार ले लेता हूँ, भाई आप तीन ले लो, और ये आपका थ्री डैश ले लेता हूँ, मान लो थ्री डैश, तो थ्री डैश ये थ्री डैश ले लेता हूँ, दोनों का कंपेयरिंग करो फ्रॉम जो इक्वेशन है थ्री एंड मान लो आपका फाइव, फाइव वी गेट, अगर हम क्या मिलेगा हमें, अब दोनों कंपेयरिंग देखो यहाँ पे भी बी सी बटे ए डी हो, साइन आई बटे साइन आर हो, बी सी बटे ए डी कितना वन है, दोनों कंपेयरिंग करूँगा तो कितना आ गया आपका, ये आपका आ गया साइन, ये हो गया साइन आई बटे साइन आर, साइन आर किसके बराबर आ गया, ये आ गया वन के बराबर आ गया। और दोनों को कंपेयरिंग करो क्या आ गया आपका यहाँ से कि ये साइन आई जो आ गया साइन आर के, ये साइन आई क्या है साइन आर के इक्वल आ गया, और दोनों अगर बराबर है दोनों तरफ साइन, इसका मतलब क्या आ गया एंगल साइन जो है आपका एंगल आई जो आ गया एंगल आर के इक्वल आ गया, भैया आपका एंगल हो गया आई और ये क्या आ गया एंगल आर. और यही तो क्या होता है आपको पता है लॉ ऑफ reflection एंगल, पहली कंडीशन ये होती है angle of incident equal to angle of refraction होता है, यानी Angle of incident is equal to angle of reflection, angle of reflection, यही हमें प्रूव करना है। तो देखिए इससे क्या है, दोनों लॉ प्रूव हो गया आपके। देखिए फर्स्ट लॉ क्या है, angle of incident is equal to angle of refraction. इसका मतलब एंगल ऑफ यहाँ लिख सकता हूँ भाई, फर्स्ट क्या है, एंगल आई क्या है, एंगल आर के इक्वल है। भाई आपका एंगल आई जो है वो एंगल आर के इक्वल है। और सेकंड क्या है, अगर आप डायग्राम को देखें ही पढ़ते हैं कि आपका इंसिडेंट वेव फ्रंट नॉर्मल और reflected wave front lies in same plane. तो ये था आपका using Huygens principle law of क्या है, reflection को प्रूव करना था। तो आपने डायग्राम बनाया और डायग्राम के माध्यम से हमने इसको प्रूव कर दिया है। नाउ हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो इसी के अंदर यूजिंग हाइजेन प्रिंसिपल है, लॉज ऑफ reflection प्रूव करेंगे on the basisof wave theory. और क्वेश्चन कैसे पूछा गया एग्जाम के अंदर देखिए, a plane wave front propagating in a medium of refractive index mu one is incident on a plane surface making an angle of incidence I. It enter into a medium of refractive index mu two. Using Huygens construction of secondary wavelets, ये फर्स्ट वे था। सेकंड वे क्या है आपका, आपको Huygens construction secondary wavelet to trace refracted wave front, तो इसको वेरीफाई करना है इसके अंदर स्नेल लॉ ऑफ reflection को। एक इस तरह पूछा गया है, deduce the law of refraction using Huygens principle and derive Snell's law of refraction using Huygens principle. तो डिफरेंट वे में इस तरह पूछा जाता है, तो वही करते हैं। The refraction of plane wave front using Huygens principle, जैसे कि हमने पहले किया था, इसका भी सबसे पहले डायग्राम बनाएंगे, उसके बेस पे आप इसको इजीली प्रूव कर पाएंगे। बड़ी इजी वे में मैं आपको डायग्राम बनाना बताता हूँ इसका। सबसे पहले देखिए हम इसका डायग्राम बनाएंगे। सबसे पहले क्या ले लेते हैं, हम इंटरफेस ले लेते हैं। मान लीजिए ये आपकी ये इंटरफेस है, ये इंटरफेस है जो रेयर मीडियम को डेंसर मीडियम से अलग करती है। इसके बाद बिल्कुल वही काम करना है। सबसे पहले यहाँ पे क्या ले लेते हैं, नॉर्मल ले लीजिए, ये नॉर्मल बना लेता हूँ, ये नॉर्मल है। इसके बाद अपना कहीं पे भी क्या है, आप एक लेके यहाँ पे बिल्कुल सेम तरीके से आप दो, यहाँ पे चार, पाँच आप ये ले लेते हैं। मान लीजिए पाँच, आ, थोड़ा सा ये लीजिए, थोड़ा झुका के इसको, अगर आप चाहे तो सिक्सटी का एंगल ले सकते हैं। यहाँ पे one two three four five six जैसे पीछे किया था वैसे ही क्या करेंगे हम, ये पाँच में मैंने क्या ले लिया, फाइव के अंदर फाइव लेना है, इसके अंदर ये पाँच ले लिया है। ये आपका क्या हो गया है, ये आपका इंसिडेंट वेव फ्रंट है जिसका नाम क्या ए बी है। अब मान लो जैसे वहाँ पे दिखा है बिल्कुल ऐसे ही भाई आपकी ये आपकी रेज फॉर्म में दिखा रहा हूँ आपको, ये आपकी, और सेकंड बिल्कुल इस तरह से मान लो आपका इसके पैरेलल में, इसमें आप दो ही दिखा दीजिए, ये आपकी डायरेक्शन इंसिडेंट वेव फ्रंट है, इसका नाम क्या है, ए बी है, ए बी। अब ये एडवांस होंगे तो कहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आके आपकी टकराएंगी और यहाँ पे आके टकराती है। तो यहाँ पे भी क्या करना है, यहाँ पे बिल्कुल एक नॉर्मल और लेते हैं, सेकंड वाला, ये नॉर्मल बिल्कुल यहाँ पे एक नॉर्मल ले लीजिए, ये आपका सेकंड वाला नॉर्मल है। अब यहाँ पे जो एंगल है, ये आपका एंगल कितना होगा, इसको बोलते हैं इंसिडेंट एंगल कहेंगे आप, ये आपका एंगल हो गया इंसिडेंट। तो अब क्या आपको पता है, जब रेयर से डेंस मीडियम में जाती है तो क्या होती है, बेंड टुवर्ड दी नॉर्मल, आपकी बेंड टुवर्ड दी नॉर्मल हो जाती है, यानी कि ये क्या होती है आपकी इंसिडेंट एंगल से आर क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो यहाँ पे अगर मैं डिफरेंट कलर से दिखाऊं, और ये आपका हो गया इधर इस तरह से, ये आपका इंसिडेंट थी, ये कौन सी होगी, रिफ्रैक्टेड होगी, मीडियम अलग हो गया आपका इस तरह से। और अब यहाँ पे क्या, जैसे मान लो अब ये जो लिया है, ये आपका जो बी सी, ये मान लीजिए आपका बी सी, ये आपका इंसिडेंट वेव फ्रंट था, बी सी करोगे ये हुआ। तो यहाँ पे जो आपका बिल्कुल सेम वही तरीका अपनाना है, जैसे आपकी ये रेज आई, तो अब यहाँ पे अगर क्या है, ये आपका जैसे ये यहाँ पे ये हो गया आपका, ये आई था, तो ये कितना हो गया आपका, ये आर होगा, ये हो गया आपका आर, एंगल ऑफ reflection. अब ये एडवांस होगा, ऐसे ही आपका अब क्या करना है, बस आपको पेपर के अंदर ही डायग्राम को अच्छे तरीके से बनाना है। ये आपका ए बी आपका इंसिडेंट वेव फ्रंट था, तो सी डी अब यहाँ पे लेंगे थोड़ा सा हम, ये सी डी आपका रिफ, ये लो, ये जो मैं दिखाया ये क्या सी, और ये पॉइंट हो गया आपका डी, सी डी, ये रिफ्लेक्टेड आपको वेव फ्रंट दिखाना है, रिफ्लेक्ट, रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट। अब यहाँ पे जैसे बिल्कुल यहाँ पे दिखाया है, ये इसका आई एंगल है, तो यहाँ पे बिल्कुल सेम क्या होगा, बिल्कुल सेम जैसे यहाँ पे गया था, देखो आपका इस तरह बना सकते हैं। ये क्या होगा, बेंड टुवर्ड दी नॉर्मल, ये आई था, ये भी क्या आपका, ये आई है, और ये कितना होगा आपका, ये आर होगा, तो ये डायग्राम मेन है आपका। अब इसके अंदर क्या है अगर आप देखेंगे तो ये मान लो मैं नोटेशन लिखते हैं पी क्यू आपकी क्या थी, सरफेस थी जो आपकी रेयर मीडियम को डेंसर मीडियम से अलग करती है। और यहाँ पे लिख सकते हैं ये आपका क्या मीडियम वन है, ये आपका डायग्राम ये सबको दिखाना आपको मीडियम, ये मीडियम आपका फर्स्ट है। कौन सा मीडियम है, ये रेयर मीडियम है, रेयर मीडियम। और जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इसका म्यू वन, इसका क्या है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वो कितना है, वो मान लो म्यू वन है। और वेलोसिटी ऑफ लाइट क्या इस मीडियम के अंदर जो है, जो वेव फ्रंट की जो वेलोसिटी ऑफ लाइट होगी वो कितनी है, वो सी वन है, नहीं है सी वन। बस ये साथ में लिख देना, सब कुछ डायरा में आ जाएगा। इसके बाद देखिए ऐसे नीचे क्या है, जब लिखेंगे ये कौन सा नीचे वाला, ये मीडियम टू है, ये है आपका मीडियम टू। इसको ये कौन सा मीडियम आपका डेंसर मीडियम है, डेंसर, डेंसर मीडियम है। और इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है यहाँ पे डेंसर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ये मान लेते हैं म्यू टू है। और इस मीडियम के अंदर जो वेलोसिटी ऑफ लाइट है चेंज होगी, मीडियम जो चेंज होता है तो वेलोसिटी ऑफ लाइट भी चेंज होती है। तो वेलोसिटी ऑफ लाइट इसके अंदर मान लेते हैं सी टू है, वेलोसिटी लाइट कितनी है, सी टू है। तो सभी नोटेशन इसके अंदर आ गई। एक तो एक आपको डायग्राम बनाना है। इसके बाद आप देखेंगे, देखिए ये अगर आई इंसिडेंट एंगल है तो ये वाला जो आपका होगा यहाँ पे, ये वाला, ये भी कितना होगा, आई होगा। सिमिलरली अगर मान लो ये आपका अगर यहाँ पे आर है तो ये भी क्या होगा आपका यहाँ पे, ये आर इधर होगा। जैसे मैं पीछे बिल्कुल ऐसे ही कर रहा हूँ, डायग्राम की ये डायग्राम आपका सही बन जाना चाहिए, बाकी दिक्कत नहीं। बस अब इस डायग्राम को देख के क्या आपको इसको प्रूव करना है, ये कैसे करते हैं देखिए। Let A be incident wave front, A B क्या है, ये इंसिडेंट वेव फ्रंट है। On a refracting plane surface कौन सी है, पी क्यू है। Separating rare medium from denser medium, medium one rare है, मीडियम टू डेंसर है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इसका म्यू वन है, वेलोसिटी सी वन इसके अंदर, मीडियम टू है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू है, सब कुछ क्या शोन इन फिगर है। इसके बाद इसको प्रूव करना है तो कैसे करेंगे, देखिए ये टाइम टी ले लेते हैं, टाइम टी के अंदर डिस्टर्बेंस ट्रेवल करता है बी से सी तक मीडियम वन के अंदर। अगर आप देखें, देखिए बी से सी तक, और जो सेकंड वाला है उसके अंदर देखिए क्या है, ट्रेवल करता है distance from A to D in same time, A to D in same time medium two के अंदर। तो यहाँ से बस आप देखेंगे डायग्राम, तो फ्रॉम आपका जो फर्स्ट मीडियम है, तो फ्रॉम फर्स्ट मीडियम के अंदर जो बी सी होगी, बी सी, तो बिल्कुल सेम वही जो हम पीछे गए, बी सी क्या हो गई आपकी सी वन टी, कि टाइम टी है और डिस्टेंस क्या होता है आपका वेलोसिटी इनटू में टाइम होता है। ऐसे ही क्या है, ये मान लो आपकी फर्स्ट इक्वेशन हो गई है, ये आपकी फर्स्ट इक्वेशन है। सिमिलरली आपकी जो सेकंड मीडियम के अंदर, ये फर्स्ट मीडियम के अंदर, सिमिलरली ये क्या है फॉर फर्स्ट मीडियम, या फर्स्ट मीडियम के अंदर। और ऐसे ही क्या है आपकी जो ए डी होगी, जो ए डी डिस्टेंस होगा जो डेंसर मीडियम के अंदर, वो क्या होगा सी टू टी होगा। मतलब ये इक्वेशन हो गया आपकी सेकंड वाली, ये क्या हो गया in denser medium, in denser medium, बिल्कुल वही जो हम पीछे इसी तरीके से यूज करेंगे इन डेंसर मीडियम के अंदर। अब अब देखिए यहाँ से अगर आप देखें दोनों डिवाइड कर देते हैं, divide one by two we get क्या मिलेगा अगर आप डिवाइड करें, सेम वही है बी सी बाई में A D, B C by A D, तो कितना आ गया, ये हो गया सी वन ये टी था, और नीचे क्या था सी टू ए टी था, मतलब क्या मिल गया आपको C one by C two, ये मिल गया आपका। हमारी ये हमारी इक्वेशन हो गई थ्री। इसके बाद देखिए राइट एंगल ट्रायंगल लेंगे, ट्रायंगल के अंदर आते देखिए बिल्कुल वही काम कर रहे हैं पीछे किया था, साइन आई बटे साइन आर निकाला, स्नेल लॉ प्रूव करते हैं, reflection ऑफ फर्स्ट लॉ क्या है स्नेल लॉ, तो साइन आई निकालने के लिए हम ये ट्रायंगल यूज करेंगे। ट्रायंगल कौन सा है ए बी सी, और आर के लिए क्या करेंगे ए डी सी, जैसे पीछे किया था। इन ट्रायंगल या from triangle A B C, A B C वह आपको क्या मिलता है साइन, हमें निकालना क्या है साइन आई निकालना है, तो साइन आई, साइन आई क्या होगा आपका B C by A C, B C by A C, ठीक है। तो अब देखिए आपकी मान लीजिए इक्वेशन होगी हमारी फोर, हमने क्या निकाला है देखिए यहाँ से, ये था बी सी बटे ए सी, क्या हो गया साइन आई हो गया। ऐसे साइन आर क्या होगा ए डी सी के अंदर ए डी बटे में A C, from triangle A D C, A D C क्या निकालेंगे साइन आर निकालेंगे, और साइन आर क्या आएगा आपका ए डी बाई में ए सी, सेम वही जो पिछला किया था वैसे तरीका है। तो ये कितना आ गया आपकी इक्वेशन हो गई है आपकी फाइव। तो सेम काम करना है यहाँ पे, आप डिवाइड करेंगे, divide equation four by equation five, we get, आप दोनों को ही करेंगे डिवाइड, तो देखिए बी सी बाई ये क्या हो जाएगा आपका कट के, ये आ गया आपका B C by A D, कितना आ गया साइन आई बटे साइन आई बटे साइन आर, साइन आर, और ये इक्वेशन हो गया आपकी सिक्स। अब देखो कंपेयरिंग करेंगे ये वाला, देखो C one by T C two ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है और साइन आई बटे आर ये भी सेम होता है। तो इक्वेशन थ्री और सिक्स को हम क्या करेंगे कंपेयरिंग करेंगे, तो फ्रॉम लिख दीजिए या कंपेयर लीजिए, from, from equation three and six we get, अगर आप देखेंगे बिल्कुल आसान सा है, तो देखिए क्या आ गया sine I by sine I by sine R किसके बराबर आ गया आपका, ये आ गया C one by C two, C one by C two. और ये क्या होता है सी वन, इसको बोलते हैं कांस्टेंट होता है, ये हमेशा क्या होता है कांस्टेंट, कांस्टेंट होता है, जिसे बोलते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहते हैं, कांस्टेंट। इस कांस्टेंट क्या बोलते हैं, इसको कहते हैं म्यू, म्यू ऐसे। The constant is called The constant is called refractive index. Index. तो यहाँ से क्या हो गया आपका प्रूव, भाई म्यू आ गया आपका sine sine I upon sine R, ये आ गया आपका। और इसको क्या कहते हैं, ये है आपका स्नेल लॉ। ये जो मिल गया ये प्रूव हो गया आपका, यही था आपका काम का, यानी ये क्या है, this prove Snell's law, this prove Snell's law. Law which is first law of, which is first law of refraction, ये फर्स्ट लॉ ऑफ reflection है। और सेकंड क्या होता है, बिल्कुल सेम वही है भाई, incident wave, incident plane, incident wave front, normal and refracted lies in same plane. तो इसको हम लिख भी सकते हैं, इसे हम लिख सकते हैं लॉ ऑफ reflection क्या हो गया आपका, ये हो गया म्यू स्नेल लॉ। फर्स्ट क्या है, स्नेल लॉ, ये क्या है, sine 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 I sine R, ये हमारा फर्स्ट लॉ होता है, इसे हम स्नेल लॉ कहते हैं। और सेकंड क्या है, incident wave front, normal and refracted wave front all lies in the same plane. तो ये दोनों आपके क्या है, लॉ ऑफ reflection और law of refraction Huygens postulate principle use करके हमने प्रूव किए।